हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? Today I will discuss about remaining chapter light. ठीक है, तो इससे पहले वाले पार्ट में, पार्ट वन में हमने पढ़ा था यूजेस ऑफ कॉनकेव मिरर्स तक। ठीक है, तो ये वाला पार्ट देखने से पहले आप ज़रूर पार्ट वन देखना, तभी आपको समझ में आएगा। ठीक है, तो यूजेस ऑफ कॉन्वेक्स मिरर। ठीक, तो कॉन्वेक्स मिरर कहाँ यूज़ होता है? Convex mirror are used as rear view mirror और side view mirror in vehicles. Vehicles में लगा होता है ना, आपकी स्कूटी चलाते होंगे, ड्र ड्र चलाते हो, तो उसके क्या साइड में लगा होता है मिरर, लगा होता है ना, तो वो कौन सा मिरर होता है? कॉन्वेक्स मिरर होता है। ठीक है, और जो कॉन्वेक्स मिरर होता है बड़ी बड़ी शॉप में सिक्योरिटी मिरर्स के, के लिए भी लगा होता है कि उससे क्या होता है कि बहुत सारा एरिया क्या हो जाता है, कवर हो जाता है, दिखाई देता है। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे स्फेरिकल लेंस। तो स्फेरिकल लेंस किससे बनेगा? एक ग्लास स्फीयर होगा, तो इसका अगर एक गोला ऐसे बनाओगे, इसका गोला ऐसे बनाओगे, तो दो गोले को कट करके क्या साइड के पार्ट को कट करोगे, ऐसे करोगे, तो ये क्या हो गया, कॉन्वेक्स लेंस। ठीक है, इसी तरह से ये हो गया कॉनकेव लेंस। कॉनकेव मैंने आपको बोला था कि कैसे आपको याद रखना है, केव मतलब होती है गुफा। ठीक है, तो किसकी गुफा? शेर की। ठीक है, तो ये क्या हो गया, कॉनकेव लेंस। ठीक, तो स्फेरिकल लेंस, लेंस क्या होता है, और जो लेंस होता है वो ट्रांसपेरेंट होता है। मिरर जो था वो ट्रांसपेरेंट नहीं था ना, मिरर में क्या था, वन साइड क्या थी, पॉलिश्ड थी, तभी वो दूसरी साइड से क्या हो रहा था, वो रिफ्लेक्ट हो रहा था। बट जो स्फेरिकल लेंसेज जो होते हैं वो क्या होते हैं, ट्रांसपेरेंट होते हैं। ठीक है, और टू, उनकी क्या होती है, टू स्फेरिकल सरफेस होती है। ठीक है, और जो कॉन्वे वो जो लेंस होते हैं वो क्या होते हैं, टू टाइप्स के होते हैं, कॉन्वेक्स लेंस और कॉनकेव लेंस। ठीक है, जो कॉन्वेक्स लेंस होते हैं, ये अभी मैंने आपको दिखाया ही है कि जो लेंस होगा कॉन्वेक्स लेंस होगा which thicker in the middle, middle में क्या होगा, थिकर होगा, और क्या होगा, at the edges is called convex lens. ठीक है, तो क्या होगा, मिडल में जब थिकर होगा, मोटा होगा, और ऊपर एजेस में क्या होगा, पतला होगा, वो कौन सा लेंस होगा, कॉन्वेक्स लेंस। इसी तरह से जो कॉनकेव लेंस होगा वो क्या होगा, मिडल में क्या होगा, थिनर होगा, इसका अपोजिट। ठीक है, अभी मैंने दिखाया ही आपको, है ना, और उसको क्या कहते हैं, कॉनकेव लेंस। ठीक है, अब है कॉन्वेक्स लेंस को कन्वर्जिंग लेंस कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये क्या कर देता है, लाइट को एक एक पॉइंट में कन्वर्ज कर देता है। ठीक है, इसी तरह से कॉनकेव लेंस को क्या हो, कहते हैं, डाइवर्जिंग लेंस कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि कॉनकेव लेंस जो होता है वो क्या करता है, लाइट को डाइवर्ज कर देता है। कन्वर्ज करना मतलब एक पॉइंट में फोकस करना, डाइवर्ज मतलब होता है कि लाइट को फैला देना, रेज को फैला देना। ठीक है, देखो कॉनकेव, ये क्या है, कॉनकेव लेंस है, है कि नहीं, कॉनकेव लेंस है, इसमें parallel parallel rays of light डाली। ठीक है, तो कॉनकेव लेंस ने क्या किया, एक पॉइंट में क्या कर दिया, सारी रेज को क्या कर दिया था, कन्वर्ज कर दिया, तो इसीलिए इसको क्या कहते हैं, कन्वर्जिंग लेंस कहते हैं। किसको, कॉन्वेक्स लेंस को। ठीक है, इसी तरह से कॉनकेव लेंस, ये क्या है, कॉनकेव लेंस है। अब इसमें आपने लाइट डाली, ठीक है, पैरेलल रेज ऑफ लाइट डाली, तो इसने क्या कर दिया, लाइट रेज को फैला दिया, ठीक है। ये भी एक पॉइंट में फोकस होगा, लेकिन जब आप इसको पीछे की तरफ क्या करोगे, एक उसमें मिलाओगे, ठीक है, तो आपको ये ऐसे अपीयर होगा कि ये इस पॉइंट में क्या है, फोकस है, ठीक है, क्योंकि वो आप बड़ी क्लास में पढ़ोगे फोकस, फोकल लेंथ, ये सब कुछ। तो ये क्या कर रहा है, लाइट को फैला दे रहा है, डाइवर्ज कर दे रहा है, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, डाइवर्जिंग लेंस भी कहते हैं, ठीक है। अब देखो uses of convex lens. Convex lens क्या करेगा, इसके यूजेस क्या हैं, convex lenses are used as magnifying glasses, magnifying glasses में यूज़ होता है। और कहाँ यूज़ होता है कॉन्वेक्स लेंस, उसमें स्पेक्टिकल्स में। स्पेक्टिकल्स मतलब चश्मे में, जो आपके मोटे मोटे चश्मे लगते हैं ना, जो कि आप गेम खेल के अपनी आंखें ख़राब कर देते हो, उसके लिए, है ना, तभी तो चश्मा लगता है। फ़ोन में लगे होते हैं, फ़ोन में पढ़ाई कम करते हो, गेम ज़्यादा खेलते हो, है ना। माइक्रोस्कोप में लगा होता है, टेलीस्कोप में लगा होता है। अब जो है uses of concave lens, concave lens के क्या यूज़ है, स्पेक्ट स्पेक्टिकल्स में भी यूज़ होते हैं, ठीक है, वो आप अभी बड़ी टेंथ क्लास में आप पढ़ोगे तो कॉनकेव लेंस भी यूज़ होता है और कॉन कॉन्वेक्स लेंस भी यूज़ होता है, ठीक है, क्योंकि वो आपकी आई साइट पे उसमें डिपेंड करता है कि कौन सी आपकी आई साइट ख़राब है, ठीक है, आपको पास का दिखता है या दूर का दिखता है, तो उस तरह से वो लेंस यूज़ होते हैं, ठीक है। और concave lens used in making certain kinds of telescope, ठीक है। अब concave lenses are used in a peep holes in the doors of a hotel rooms. अब आप बोलोगे पीप होल्स क्या होता है, पीप होल्स आपने देखा होगा, अब तो होटल रूम्स में तो लगे ही होते हैं, लेकिन लोगों ने अपने घरों में भी लगाए होते हैं। एक छोटा सा होल बना होता है, आप अंदर से ही देख लेते हो कि कौन सा मेरा दोस्त आ रहा है, और जिससे बात नहीं करनी उस, उसको क्या करोगे, बंद ही रखोगे, खोलोगे ही नहीं, और मम्मी को कह दोगे कि घर में नहीं है, है ना। और अगर आपको जिससे बात करनी है, जो आपका बेस्ट फ्रेंड है, अगर वो आ गया तो आप पीप होल्स से देखोगे, छोटा सा होल होता है उसमें डोर में, और वहाँ से देखोगे, बोलोगे अरे वाह ये तो वो आया हुआ है, और फट से दरवाज़ा खोल दोगे, है ना। तो इस तरह से वो पीप होल्स होता है, ठीक है, उसका उसको कहते हैं पीप होल्स, ठीक है। अब है डिस्पर्जन ऑफ लाइट, ठीक है। डिस्पर्जन ऑफ लाइट, न्यूटन ने क्या डिस्कवर किया अपने एक्सपेरिमेंट में कि जो ग्लास प्रिज्म होता है, ठीक है, प्रिज्म क्या होता है, एक ट्रांसपेरेंट होता है, वो क्या करेगा, वाइट लाइट को क्या कर देता है, white white light consist of a mixture of light of seven colours. उसने क्या किया, न्यूटन डिस्क से क्या करा, एक्सपेरिमेंट करके ये प्रूव किया है कि जो वाइट लाइट होती है वो किससे मिलके बनी होती है, सेवन कलर से मिलके बनी होती है, ठीक है। अब अब स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम क्या होता है, the band of seven colours formed on a white screen when a beam of light is passed through glass prism is called spectrum of white light. आपने क्या रखा, इस एक प्रिज्म रखा ऐसे, ये इस तरह का प्रिज्म होता है, ठीक है। ये इधर की तरफ क्या होगा, क्या होगा, ये क्या ट्रायंगल होता है, इधर की साइड भी क्या होता है, ट्रायंगल होता है, और ये वाले की साइड क्या होता है, रेक्टेंगुलर होता है, ठीक है।
अब ये ग्लास प्रिज्म में अगर आपने क्या डाला यहाँ से, अब beam of light, white light पड़ी, तो ये क्या कर देता है, जो ये प्रिज्म होता है वो वाइट लाइट को क्या कर देता है, डिस्पर्स कर देता है किसमें, सेवन कलर्स में। और इन सेवन कलर्स को कहते हैं स्पेक्ट्रम, ठीक है। और ये हमेशा क्या होंगे, ये होंगे क्या, विबजियोर, ये इसी इसी उस पार्ट में होंगे। विबजियोर मतलब violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, ठीक है। अगर आपने इसको क्या किया, इसको ऐसे लिख विबजियोर याद रख करोगे तो आपको ये सारे कलर्स याद होंगे, ठीक है। और इसी सीक्वेंस में होते हैं ये हमेशा, ठीक। तो चलो मैंने विबजियोर बोल दिया था ना, नहीं विबग्योर, ठीक है, विब वी आई बी विब ग्योर, ठीक है। तो जी वाई ओ आर, ये इस तरह से आप याद कर लोगे। तो ये क्या हो गया, स्पेक्ट्रम हो गया, ठीक है। ये वाइट लाइट को क्या कर देता है, डिस्पर्स। अब अगर आप इसके अपोजिट क्या रख दोगे, एक ऐसा प्रिज्म रखोगे तो ये स्पेक्ट्रम क्या होगा, दोबारा से वाइट लाइट में वाइट लाइट में कन्वर्ट हो जाएंगी, ठीक है। ये आप बड़ी क्लास में जब जाओगे तो आप देख लोगे, जब उसमें एक्सपेरिमेंट करोगे, ठीक है। अब देखो जो the splitting up of white light into seven colours on passing through a transparent medium like a glass prism is called dispersion of light. अब लाइक अ ग्लास प्रिज्म क्यों बोला, क्योंकि आप जो क्या ट्रांसपेरेंट मीडियम आप इसको उसमें भी देख सकते हो, सीडी में। सीडी को आप लेके जाओ, उसको क्या करो, उसमें धूप में लेके जाओ, सनलाइट में लेके जाओ, तो आपको वो क्या दिखाई देगा, उसमें सेवन कलर्स दिखाई देंगे, ठीक है। अब रेनबो, रेनबो क्या होता है, रेनबो आपको जब क्या होता है, बारिश हो रही होती है और तुरंत क्या आता है, हल्की सी धूप आने लगती है, तब रेनबो बनता है ना, क्योंकि उसमें क्या होते हैं, उसमें एटमॉस्फेयर में क्या होते हैं, छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स होते हैं। ड्रॉपलेट्स जो होते हैं वो प्रिज्म का काम करते हैं, और प्रिज्म के काम कर, कर प्रिज्म का काम करेंगे तो वो क्या कर देंगे, वाइट लाइट को किसमें कन्वर्ट कर देंगे, डिस्पर डिस्पर्स कर देंगे वाइट लाइट को, और क्या बना देंगे, स्पेक्ट्रम बना देंगे। और इसी से आपको क्या दिखता है, रेनबो दिखाई देता है। इस तरह से, इस तरह से आपको रेनबो दिखाई देता है, ठीक है, जिसको कि हिंदी में इंद्रधनुष भी कहते हैं, है ना। इस तरह से आप क्या उसको ले जाओगे किसको, सीडी को, तो भी आपको इस तरह से उसमें सेवन कलर्स दिखाई देंगे। तो इसका मतलब है वाइट जो कलर, वो जो वाइट लाइट है वो किस कितने कलर से मिलके बनी है, सेवन कलर से मिलके बनी है। तो ये एक्सपेरिमेंट आप कर भी सकते हो। देखो आपने क्या किया, एक सर्कल बना दिया, किसका, किसी भी का वो कोई भी वुडन वुडन का तो क्या लोगे आप, कार्टेज शीट ले लो, या आपके इसका नोटबुक का जो आउटर कवर होता है वो ले लो, उसको आपने सर्कल में काट दिया और उसमें ये सेवन कलर डाल दिए। नीचे की तरफ से आप उसमें कोई वो लगा दो, स्टिक लगा दो और उसको बहुत तेज़ी से घुमाओ। स्टिक नहीं है तो आप पेन का रिफिल ले ले सकते हो, ठीक है, और मोटर से भी कर सकते हो। जैसे आपने इसके नीचे मोटर लगाई, मोटर इतनी तेज़ से ये घूमेगा तो वो आपको वाइट दिखाई देगा। आप इसको भी बहुत तेज़ी से ऐसे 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 घुमाओगे ना, तो ऐसे ऐसे करोगे तो वो भी आपको वाइट दिखाई देगा, ठीक है।
अब ये देखो, आप इससे टॉप बना के भी घुमा सकते हो। आपने पेंसिल ली और उसी में क्या कर दिया, एक होल करके पेंसिल उसमें डाल दी, ठीक है। और पेंसिल को उसको जैसे होता है ना लट्टू जो घुमाते हो, स्पिनिंग टॉप घुमाते रहते हो, ठीक, वो उस तरह से आप इसको घुमाओगे तो भी आपको ये वाइट दिखाई देगा। अब ये नहीं कि अब इसको आपने घुमाया तो क्या वाइट को घुमाओगे तो सेवन कलर्स क्यों नहीं दिखाई देंगे, वो सेवन कलर्स तभी दिखाई, वो ट्रांसपेरेंट प्रिज्म में या फिर रिफ्लेक्टेड उस तरह की सरफेस, ये नहीं कि डल सरफेस में भी आपको वो दिखाई दे जाए, ठीक है ना। बच्चों, अगर आपको कोई चैप्टर डिफ़िकल्ट लग रहा है तो वो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हो, तो नेक्स्ट वीडियो में उसी चैप्टर को एक्सप्लेन कर लूँगी, ठीक है। समझ में आया?
Yes ma'am.
मज़ा आया?
Yes ma'am.
मज़ा आएगा तो बच्चा अच्छे मार्क्स लाएगा। ओके, मज़ा आएगा तो
बच्चा अच्छे मार्क्स लाएगा।
वेरी गुड। तो बेटा आपको अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर भी कर सकते हो। ओके, बाय बाय स्टूडेंट्स।